एक अद्भुत कवी संथ थे, जिनका जन करनाटक के मुधनूर नाम की जगा पर हुआ था। उनका नाम था दासी मैया। वो इतने अच्छे बुनकर थे, कि एक बार उन्होंने महीन और सुंदर बुनाई वाला बहुत बड़ा पगडी का कपड़ा बुनना शुरू किया। उसे बुनने में उन्हें महीनों लगे, उन्होंने कपड़ा बुन लिया, और क्योंकि उनकी कमाई भी इसी से होती थी, वो उसे बाजार ले गए, वो कपड़ा इतना बड़ा और इतना सुन्दर था, कि किसी ने उसकी कीमत भी नहीं पूछी, सभी को लगा कि ये बहुत महें होगा, वो अपना कपड़ा नहीं बेच पाए, फिर वो अपने सुन्दर कपड़े के साथ वापस आ रहे थे, रास्ते में उन्हें एक बुड़ा आदमी बैठा मिला, वो आदमी काप रहा था, उसमें दासी मईया की ओर देखकर कहा, मैं काप रहा हूं, क्या तुम मुझे वो कपड़ा दे सकते हो, दासी मईया ने वो कपड़ा उसे दे दिया, उस आदमी ने वो कपड़ा खोला, और उस कपड़े के कई टुकड़े कर दिया, एक टुकड़ा उसने अपने सिर पर बांधा, दूसरा अपनी छाती पर, दो छोटे टुकड़े अपने पैरों पर, औ और उन्हें पहन कर बैठ गया दासी मईया बस देखते रह। फिर बूड़े आदमी ने दासी मईया की ओर देखकर पूछा। कोई दिक्कत है क्या? दासी मईया बोले नहीं, ये कपड़ा आपका है, आप जो चाय कर सकते हैं। फिर दासी महीं उस बूड़े आदमी को अपने घर खाना खिलाने के लिए भी ले दे लेकिन घर पर खाने के लिए ज्यादा कुछ नहीं था उनकी पत्नी परिशान होकर बोली आप महमान को साथ लाएं घर में इतना खाना भी नहीं है कि आप खा सकें और आप एक महमान साथ ले आएं अब क्या करें? वो बोले घर पर जो भी है तुम वो पकाओ और इन्हें खाना खिला हम लोग बाद में देखेंगे वो बुड़े आदमी खुद शिव थे वो अपने असली स्वरूप में आ गये और उन्होंने एक मुठी चावल उनके अनाज के बर्तन में डाल दी वो बर्तन अक्षय बन गये वो बर्तन उनके पूरे जीवन में कभी खाली नहीं हुआ उन्होंने उसका इस्तेमाल अपने पूरे जीवन में अंगिनत लोगों को खाना खेलाने में किया ये थे दासी मईया, उनकी भक्ती, कवितान और उनकी अध्भुत उपस्थिती, जिसने कई लोगों को रुपांतरित किया इन सभी वजाओं से लोग उन्हें देवरा दासी मईया कहने लगी देवरा का मतलब है वो जो इश्वर का है झाल झाल